रेस्ट और छुट्टी नहीं पाने पर कर्मचारी ने रेल मंत्री से जहर खरीदने की अनुमती मांगी मेडिया में समाचार के अनुसार सबंधित अधिकारी द्वारा रैस शुट्टी नहीं देने पर कर्मचारी ने रेल मंत्री को लिखा पत्र कहा जहर खरीबने की अनुमती दो उत्तर पश्चम रेल्वे जैपूर मंडल के फुलेरा स्केशन पर कार्यरत लोको पाइलट ड्राइवर ने रेल मंत्री से लिखित में चौंकाने वाली अनुमती मांगी है लोको पाइलनट गुट ने 30 जनवरी को फुलेरा लोको लोबी में रेल मंत्री को लिखित शिकायत की है इसमें उसने लिखा है कि छुट्टी और रेस्ट नहीं मिलने से मैं पूरे परिवार को जहर देना चाहता हूँ पतह मंत्री जी से प्रार्थना है वे मुझे जहर की गोलिया खरीदने की अनुमते दे और मेरा परिवार मर जाए मेरिया को उसने कहा कि माता पिता पत्नी मुझसे यही कहते है कि ऐसे जीने से मरना अच्छा है मैं तनाव में रहता हूँ ट्रेन संचालन के दौरान भी तनाव रहता है नियमानुसार एक लोको पाइलट को लगातार छे दिन काम करवाने पर साथ वे दिन रेस्ट अनिवार्य है परन्तु प्राप्ट जानकारी के अनुसार अभी बारग दिन में भी रेस्ट नहीं दे रहे रेस्ट का समय 30 से घटा कर 22 घंटे कर दिया गया है रनिंग स्टाफ से लगातार तीन से ज़्यादा नाइट ड्यूटी नहीं करवाई जा सकती है लेकिन लगातार 6 नाइट ड्यूटी करवाई जा रही है ट्रेन के ड्राइवर से लगातार 9 घंटे तक ही ट्रेन चलवाई जा सकती है लेकिन जैपूर मंदल में सभी ड्राइवरों से 14-15 घंटे ट्रेन चलवाई जा रही है